Hi friends, this is Bibhudatta from sahoo technoguide. आज का ये वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Targus KB55 multi platform Bluetooth keyboard का unboxing एंड review. अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। So friend, let's get started. तो फ्रेंड्स, हमारा चैनल में एक giveaway चल रहा था, उसका रिजल्ट जो है ये वीडियो का एंड में मैं अनाउंस करने वाला हूं। तो अभी हमारा टॉपिक के ऊपर आते हैं, जैसे कि ये एक bluetoothkeyboard है, इसको आप आपका macbook या आईमैक में कनेक्ट कर सकते हैं, विंडोज लैपटॉप या पीसी वगैरह में कनेक्ट कर सकते हैं, या एंड्रॉइड का कोई भी डिवाइस जैसे आपका एंड्रॉइड टीवी हुआ या एंड्रॉइड का टैबलेट या मोबाइल फोन वगैरह में भी कनेक्ट कर सकते हैं। और ये bluetoothkeyboard है, मीन्स आपको वायरलेस कनेक्टिविटी यहाँ पे मिलता है, मीन्स आपका डिवाइस भी अगर 10 मीटर का रेंज के अंदर रहता है तो भी आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो साइज वाइज भी ये काफी छोटा है, अगर आपको कैरी करना है तो इजीली आप इसको कैरी कर सकते हैं। तो कंपनी यहाँ पे आपको ये keyboard के ऊपर 3 साल वारंटी भी देता है। तो पहले करते हैं उसका unboxing. तो फ्रेंड्स, ये हमारा keyboard का बॉक्स पैक है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे टार्गस का ब्रांडिंग है, मॉडल जो है KB55 है, मल्टी प्लेटफॉर्म bluetoothkeyboard है ये। सीजर की आपको मिलता है, मल्टीमीडिया कीज मिलता है, सुपर स्लिम डिजाइन आपको मिलता है। और ये Windows, Mac and iOS and Android, ये सभी ओएस में ये कंपेटेबिलिटी है। और यहाँ पे इसका मैक्सिमम रिटेल प्राइस जो है 1799 है, जबकि उससे कम प्राइस में भी ये मिलता है। और ये keyboard आपको 3 साल वारंटी के साथ मिलता है। तो यहाँ पे हम इसको ओपन कर देते हैं। आप जैसे ही इसको ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको एक यूजर गाइड मिलता है जो कि इंग्लिश एंड चाइनीज ये दोनों लैंग्वेज में है। और यहाँ पे आपको keyboard मिल जाता है। तो कंपनी की तरफ से भी आपको यहाँ पे दो थ्री ए का बैटरी मिलता है। तो keyboard देखने के लिए कुछ ऐसा है, काफी छोटा है, की भी काफी कंफर्टेबल है टाइप करने के लिए। तो इसका बैक साइड पहले देखते हैं। तो ये keyboard का बैक साइड है, यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन दिया गया है और यहाँ पे कनेक्ट करने के लिए एक बटन दिया गया है। जैसे कि ये bluetoothkeyboard है तो यहाँ पे ये बटन को प्रेस करके आपको कनेक्ट करना है। और ये उसका बैटरी पैनल है, जैसे मैं यहाँ पे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे दो थ्री ए का बैटरी लगता है। तो ये ऊपर के साइड में एक लाइट दिया गया है, अगर आपका बैटरी लो हो जाता है तो ये इंडिकेट कर देता है। तो जैसे आप देख सकते हैं ये keyboard थोड़ा सा इंक्लाइन है, मीन्स थोड़ा सा ऊंचाई में है, तो आपको इजी रहेगा टाइप करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे ये साइड आप देख सकते हैं, ये साइड में दो लेग्स है उसका जो कि ग्रिपिंग रखता है, और ये पर्सन थोड़ा सा ऊंचा है, इसीलिए अगर आप ये keyboard को कोई भी सरफेस के ऊपर रखते हैं तो थोड़ा सा ये इंक्लाइन रहता है, जो कि आपको इजी हो जाता है टाइप करने के लिए। तो फ्रेंड्स, लुक वाइज भी आप keyboard को देख सकते हैं, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है।
और साइड वाइज भी देखेंगे तो काफ़ी स्लिम है ये, एंड लुक वाइज देखेंगे तो काफ़ी ये आपको प्रीमियम लगेगा। तो ये keyboard को पहले हम macbook में कनेक्ट करके चेक करेंगे, उसके बाद विंडोज लैपटॉप में कनेक्ट करके चेक करेंगे और देखेंगे ये कितना कन्वीनियंट है यूज़ करने के लिए। तो फ्रेंड्स अभी हम ये keyboard को हमारा macbook में कनेक्ट करेंगे। जैसे कि macbook में कनेक्ट करने के लिए आपको पहले यहाँ पे इसको ऑन करना पड़ेगा। तो जैसे ही आप इसको ऑन कर देंगे, यहाँ पे जो रेड कलर का लाइट है ये ब्लिंक होने लगता है। उसके बाद यहाँ पे जो कनेक्ट की है इसको आपको प्रेस करके रखना है। तो ये कनेक्ट की को हम यहाँ पे ऐसे प्रेस करके रखते हैं और उसके बाद हमारा macbook में हम ब्लूटूथ में जाते हैं। तो जैसे ही ब्लूटूथ में जाएंगे, नीचे हमको मल्टी प्लेटफॉर्म bluetoothkeyboard यहाँ पे शो कर रहा है। तो उसके बाद आप keyboard को नॉर्मल ऐसे ही रख दीजिए, इसको कनेक्ट कर दीजिए। तो ये अभी कनेक्टेड शो कर रहा है, मीन्स अभी हम कुछ भी टाइप करेंगे तो ये keyboard से हम मैक में टाइप कर सकते हैं। तो अभी हम keyboard से कुछ टाइप करके चेक करते हैं। जैसे यहाँ पे नॉर्मली मैं टाइप कर रहा हूँ, देख सकते हैं आप हमारा वर्डपैड में टाइप हो रहा है। तो ये लाइन को मैं सिलेक्ट कर देता हूँ, जैसे कमांड सी एंड then ये जगह में कमांड भी करते हैं तो ये कॉपी पेस्ट भी यहाँ पे हो रहा है। Then हम यहाँ फंक्शन की को भी चेक कर लेते हैं। जैसे फंक्शन की को अगर आप प्रेस करेंगे ये बैक होता है और ये जगह में सर्च आ जाता है। जैसे हमारा यहाँ पे स्पॉटलाइट सर्च जो है ये ओपन हो गया। एंड ये मल्टीमीडिया की है, जैसे कि अगर आप कोई भी मल्टीमीडिया ऑन करते हैं तो उसको ऑन अप भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पॉज कर देता हूँ, तो पॉज हो गया। यहाँ से वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये म्यूट है, ये वॉल्यूम कम है और ये वॉल्यूम ज़्यादा है। तो फंक्शन की लगभग ये keyboard में सभी काम कर रहा है, विथ यहाँ पे जितना भी की है वो भी सब काम कर रहा है। तो ये हो गया हमारा मैक में ये keyboard का टेस्ट। तो सेकंड, जब भी आप दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम का कोई भी लैपटॉप या डेस्कटॉप में इसको कनेक्ट करना चाहेंगे तो उस जगह में पहले आपको ये जो keyboard है इसको ऑफ कर देना है और जो एग्जिस्टिंग डिवाइस में इसको कनेक्ट किए थे वो डिवाइस को आइदर आप ऑफ कर दीजिए या वो डिवाइस से इसको रिमूव कर दीजिए। उसके बाद ही आप दूसरा कोई भी डिवाइस में इसको कनेक्ट करेंगे तो इजीली कनेक्ट हो जाएगा। तो ये अभी हमारा विंडोज लैपटॉप है, इसमें भी हम इसको कनेक्ट करेंगे। सेम प्रोसेस, यहाँ पे हमको पहले इसको ऑन कर देना है। ऑन कर देने के बाद विंडोज में आपको टास्क बार में ब्लूटूथ मिल जाता है, उसको ओपन करना है। तो ये ब्लूटूथ में हम इसको क्लिक कर देंगे और यहाँ पे ऐड न्यू डिवाइस करेंगे। तो विंडोज में पेज कुछ ऐसे ओपन होगा, आपको यहाँ पे डिवाइस को ऐड करना है, प्लस में क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करेंगे तो इंटरफेस कुछ ऐसे ओपन होगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद ये जो बटन है इसको प्रेस करके रखना है, कनेक्ट बटन को।
तो जैसे ही आप इसको कनेक्ट करके रखेंगे, हमारा ये जो keyboard है ये नीचे शो करेगा। तो ये जगह में आप देख सकते हैं keyboard शो कर दिया। तो यहाँ पे हमको क्लिक कर देना है। तो ये कनेक्टिंग आ रहा है, मीन्स ये कनेक्ट हो गया। तो यहाँ पे हमारा वर्डपैड जो है ये ओपन हो गया। तो ये keyboard से हम कुछ टाइप कर रहे हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे भी प्रॉपरली टाइप हो रहा है। मैं कैप्स लॉक ऑन करके भी कुछ टाइप करता हूँ तो ये जगह में भी कैपिटल में ये टाइप हो रहा है। अगर मैं टैब यूज़ करता हूँ, टैब भी काम कर रहा है, एंटर भी प्रॉपरली काम कर रहा है। तो अभी हम फंक्शन की चेक कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे मैं सर्च ओपन करता हूँ तो ये जगह में सर्च भी आ जाता है। एस्केप करते हैं तो एस्केप में चला भी जाता है। और यहाँ से वॉल्यूम को कम ज़्यादा करके चेक कर लेते हैं। जैसे फंक्शन की म्यूट, तो ये म्यूट भी हो जाता है। वॉल्यूम बढ़ाना है, कम करना है, ये भी प्रॉपरली काम कर रहा है। मीन्स विंडो में ये लगभग सभी की जो है ये भी प्रॉपरली काम कर रहा है। जैसे ये लॉक करना है तो लॉक भी हो गया, उसके बाद आप इसको ओपन भी कर सकते हैं। तो अभी हम इसको एंड्रॉयड टीवी में कनेक्ट करेंगे और वहां पे चेक करेंगे ये काम कर रहा है कि नहीं। तो फ्रेंड्स अभी keyboard को हम एंड्रॉयड टीवी में कनेक्ट करेंगे, उसके लिए आपको सेटिंग में जाना है। तो सेटिंग में जैसे ही जाएंगे नीचे आपको रिमोट एंड एक्सेसरीज मिलेगा, यहाँ पे ऐड एक्सेसरीज करना है। उसके बाद आपका keyboard को आपको ऑन कर देना है और यहाँ पे जो कनेक्ट बटन है इसको प्रेस करके रखना है। तो यहाँ पे सेम आ गया मल्टी प्लेटफॉर्म bluetoothkeyboard, इसको कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पे आपको पेयर कर देना है। तो ये सक्सेसफुली पेयर हो गया। तो अभी हम रिमोट जो है इसको साइड में रख देते हैं और keyboard से इसको ऑपरेट करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं अप डाउन नेविगेट भी इसको कर सकता हूँ और कोई गेम वगैरह खेलना है तो भी हम गेम वगैरह भी इसमें खेल सकते हैं। तो यहाँ से मैं वॉल्यूम भी कम कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं वॉल्यूम भी कम हो रहा है। तो यहाँ पे एंटर, तो गेम भी यहाँ पे स्मूथली आप खेल सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं मैं लेफ्ट राइट कर रहा हूँ, आगे मूव कर रहा हूँ, तो भी आराम से यहाँ पे मूव हो रहा है। मीन्स ये जो keyboard है ये प्रॉपरली एंड्रॉयड डिवाइस में काम करता है। जैसे भी आपको अभी दिखाया ये मैक में भी अच्छा तरीके से काम करता है, विंडोज लैपटॉप या डेस्कटॉप वगैरह में भी काम करता है एंड एंड्रॉयड टीवी या मोबाइल फोन में भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं और इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी टाइम आ गया है हमारा cosmic byte Callisto game pad का जो giveaway हुआ था उसका रिजल्ट अनाउंस करने के लिए। तो पहले हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं हमारा कितना कमेंट्स जो है क्वालिफाई हुआ है। जैसे आप देख सकते हैं 53 कमेंट्स जो है ये क्वालिफाई हुआ है। तो यहाँ पे हम स्टार्ट कर देते हैं और देखते हैं कौन बनते हैं हमारा लकी विनर।
तो यहाँ पे हमारा लकी विनर है एपी ब्लॉगर। तो मैं पहले आपको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ और रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप जो ये कमेंट किए हैं ये कमेंट के नीचे आप री कमेंट कीजिए और वहाँ पे आपका ईमेल आईडी जो है वो मेंशन कीजिए एंड आपका ईमेल आईडी से एक मेल करना है आपको sahootechnoguide at the rate Gmail dot com में। तो वहाँ पे आप आपका पोस्टल एड्रेस शेयर कर सकते हैं और बहुत जल्दी ही आपके घर में पहुंच जाएगा आपका प्राइस। तो फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको दिखाया, ये जो keyboard है ये सभी प्लेटफॉर्म में अच्छा तरीके से काम करता है। अगर आप मैक यूज कर रहे हैं या आई मैक यूज कर रहे हैं तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर आप विंडोज लैपटॉप या पीसी वगैरह यूज करते हैं तो भी कर सकते हैं, या एंड्रॉइड का अगर आप एंड्रॉइड टीवी, टैबलेट या कोई भी मोबाइल फोन में कनेक्ट करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। सबसे अच्छा बात यह है कि ये जो keyboard है ये wirelesskeyboard है। मीन्स आप आपका सोर्स डिवाइस से कम से कम 10 मीटर के डिस्टेंस में अगर आप बैठते हैं तो भी आप आपका काम कर सकते हैं। और इसका की जो दिया गया है ये काफ़ी स्मूथ है। जैसे कि कुछ की रहता है ज़्यादा लाउड साउंड करता है, बट इसका की काफ़ी स्मूथ है। एंड यहाँ पे कंपनी आपको तीन साल वारंटी भी देता है। तो ये keyboard का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम और ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahoo technoguide. आपका दिन शुभ हो।